तो आप कौन से हैं? आप हैं? आपका कौन सा ग्रूप है? कौन सा ग्रूप है? कार्णिवर्स. यानि कि आपने जो कार्णिवर्स है, उनके नाम लिखने हैं दस. और आपका कौन सा ग्रूप है? कौन सा? कार्णिवर्स. आपका भी कार्णिवर्स है? आपका कौन सा है? कार्ण के नाम लिखने हैं आपका कौन सा इां कार्णि वरस के और्भा कौन होगी य वाज़ान यार्ष काून होते हैं अगर हमारी है技 विडियो आपके लिए फाईदामять रही है तो हमें सपर्ट करने के लिए हमारे चैनल को अभी से सब्सक्राइब क्लिक कर लें और बेल के ऐ किन पर लाज़मी से क्लिक कर लें ताकर हमारी हर नई वीडियो आप तक जरूर पहुंँस के। तो कार्नि Glass कौन से होते हैं जो सिर्फ यानए की जो जानवरों को खते हैं और आपका कौन से है वर्ष्ट ये कौन से होते हैं जानवर जो ज़स घास खते हैं तो लिखो दस दस नाम आपका लीडर कोन है तारफ नहीं इसको और भी कुई नाम है अमरेश्कमार आपका लीडर है ग्रूप लीडर और आपका ग्रूप लीडर कौन सा है अंजी कौन वर्षा जी आपका ग्रूप लीडर है और आपका ग्रूप लीडर कौन है ठीक है तो आप दस दस नाम लिखिए कार्णिवर्स के हर्भी वर्ष के कार्णिवर्स के और ओम्न कि आपका कौन सा ग्रूप ए है कार्णिवर्स और आपका कौन सा ग्रूप है ठीक है शुरू कीजिए फिर और इसमें आपको पांच मिनिट का टाइम मिलेगा पांच मिनिट में आपने दस-दस नाम लिखने हैं ठीक है सबका हो गया तो आपका कौन सा ग्रूप है तो बताइए फिर हर्भीवर्स कौन-कौन से हैं और आपका कौन सा ग्रूप है तो यह कितने लिखें आपने छे लिखें है पांच बोला था छे लिखें ठीक है वेरी गूड़ और आपका कौन सा ग्रूप है ओम्नीवर्स तो कौन-कौन से हैं ओम्नीवर्स फोड़ा बताएए डाग यानि कि कुता और हुमन बिंक्स कौन होते हैं इंसान हैंड केट बियर हैंड केट और बियर ठीक है ओके तो अभी आपको समझ आया कि यह कितने ग्रूप्स हैं हमारे तीन ग्रूप्स हैं एक हैं हर्भीवर्स चाँनिवर्स और अम्नीवर्स ओफ केद आपके लिए एक प्रोजेक्ट वर्क हैं проект में क्या तरना ऑपनेग्स पास या आपके कहीं प्रानी किताब होंगे उसमें वो फोटू होगा तो उस वो आपने लाने हैं चाहिए एक होंगे दो होंगे तीन होंगे ठीक है ठीक है तो इसी तरह से आपका कौन सा है Carnivores आपका भी project work ये है कि आपने क्या करना है कि जितने भी हमारे आसपास Carnivores है उनके अगर कहीं पर भी photo आपके घर में है प्रानी किताबों पे है वो आपने लाने है चाहिए चार हूँ पांच हूँ दो हूँ कितने भी होंगे वो लाने है आपने ठीक है इसी तरह से आपका ग्रूप क्यों सा है Omniverse आप जन्दा ला सकते हो ठीक है फिर दोस्के पकड़ के लाओगे तो क्या हो गया ये तो जन्दा ये ना तो ये एक Omniverse हो गया Human beings इसी तरह से आपने फोटू लाने है कौन से Omniverse के ठीक है तो यह आपका प्रजेक्ट वर्क है घर का काम है ठीक है तो कल उसको फिर उसपे चर्चा करेंगे ठीक है